जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और तैयारी भी खूब मन लगाकर कर रहे होंगे। हम लोग पढ़ रहे हैं इस समय Contract Costing, Cost Accounting के अंतर्गत, जहां हमारा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम का सेशन चल रहा है। हम लोग पांच प्रैक्टिकल प्रॉब्लम कर भी चुके हैं और इजी से हार्ड की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। पिछला क्वेश्चन जिसके अंतर्गत थोड़ी सी एक कंडीशन आई थी, जहां पर बात थी मटेरियल लॉस्ट की और उसे सेल भी किया गया था, तो थोड़ी सी अच्छी कंडीशन थी। आज का क्वेश्चन उससे भी बहुत अच्छा, उससे बल्कि बहुत अच्छा। पिछले क्वेश्चंस की तुलना इस क्वेश्चन से नहीं की जा सकती। बहुत अच्छी कंडीशंस इसके अंतर्गत दी गई हैं। आपसे ये कहना है, अगर लगातार आप हमारे साथ पढ़ रहे हैं ना, तो क्वेश्चन को पढ़ते ही आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे कि इस क्वेश्चन की क्या कंडीशन थी, क्या अच्छी बात है, क्योंकि वीडियो नंबर एक में मैं इस बारे में बात कर चुका हूं जो कंडीशन आज आई है। तो सॉल्व करने से पहले या मेरे बताने से पहले अगर आपको चीज समझ में आ जाए ना, तो कमेंट बॉक्स में हमसे पहले बता देना। ओके, ये आपके लिए है, होमवर्क है मान लीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन का पीडीएफ आपको Telegram channel Commerce with Vedshira और स्क्रीन पे दिख रहा होगा। Following data related to a contract undertaken by Miss Miss, uh, Miss Shanti Construction Company. The contract was commenced on 1st January 2003 and the data have been extracted from the books on thirty, 13th June 2003. 1st जनवरी को स्टार्ट हुआ, थर्टींथ जून के लिए हम कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बना रहे हैं। ध्यान रहे, इंफॉर्मेशन देखो और बताओ मुझे कि कहां पर क्या कोई चीज ऐसी आई। मैं हिंट भी दे दिया हूं कि कुछ तो आया है। क्या? Material used, wage paid, plant, salary to supervisor, value of certified work, cost of uncertified work, cash receive from the contractees, materials on hand. Additional information, the following further information has been supplied to you. The wages of the workers for a week and salary of the supervisor for a month were outstanding on 30th June 2003. The contractor charged 10% depreciation per annum on the plant. You are required to prepare contract account and work in progress account term transfer response, uh, reasonable profit to PL account also so work in progress in company's balance sheet on, on 13th June 2003. चलिए मैं फॉर्मेट बनाता हूं और आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि यहां पर क्या अच्छी कंडीशंस कुछ आई हुई हैं। तो हम लोग करेंगे Contract account, और ये ईयर एंडिंग नहीं है, for the period ended thirteenth June 2003। Date का इंपॉर्टेंस होता है, ईयर का कोई इंपॉर्टेंस नहीं होता, ईयर चाहे कोई भी हो। ओके, तो कॉलम्स बना रहे हैं, तब तक आप बता दीजिए हमको, ईमानदारी के साथ बताना, क्योंकि ये कोई लाइव क्लास नहीं है जहां पर हम जज कर पाएंगे कि आपने सही बताया है या झूठ बोल दिया है। मेरे बताने के बाद बताया है। बस ये मान रहा हूं कि आप हमारे साथ पढ़ रहे हैं, बड़े ईमानदार बच्चे हैं और ईमानदारी के साथ अगर आपको आता है तो आपने सही ही बताया होगा, अदरवाइज आप बताएंगे ही नहीं, मेरे बताने का इंतजार करेंगे। पार्टिकुलर्स, अमाउंट, पार्टिकुलर्स और अमाउंट। अब मैं बता रहा हूं, क्वेश्चन के अंदर मटेरियल यूज्ड दिया है। मैंने कहा था कभी भी मटेरियल यूज्ड आएगा तो मैं उसको पहले कन्वर्ट करूंगा मटेरियल इश्यूड में, देन क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, क्योंकि मटेरियल यूज्ड हम यूज नहीं करते। और मटेरियल यूज्ड को कैसे कन्वर्ट किया जाता है मटेरियल इश्यूड में, यह भी बताया था वीडियो नंबर 1 में। मटेरियल से रिलेटेड जितनी इंफॉर्मेशन दी गई हो सब कुछ जोड़ डालो, मटेरियल इश्यूड अपने आप कन्वर्ट हो जाएगा मटेरियल इश्यूड में। तो दिया है टू मटेरियल इश्यूड, हम यूज्ड, और हम क्या लिखेंगे, टू मटेरियल इश्यूड। कैसे इसको बनाएंगे, एक इकहत्तर छह सौ का मटेरियल हमने क्या किया, यूज्ड किया, और मटेरियल इन हैंड 8,400 का मेरे पास रखा भी है। इसका मतलब इशू इतना किया गया होगा जिसमें हमने इतना यूज कर लिया। कितना होगा पहले टोटल कर लो, छह चार दस, आठ एक नौ एक दस, एक लाख अस्सी हजार, एक अस्सी का भेजा गया होगा जिसमें इतना एक इकहत्तर छह सौ यूज हो गया, इतना रह गया। अब बात समझ में आई कि क्यों ऐसा करते हैं। अगर ये लिख देंगे उसके बाद इसको क्रेडिट लिखेंगे तब तो गलत हो जाएगा। क्लियर हो गया। तो ये एक अच्छा पॉइंट था, बहुत अच्छा पॉइंट था। एग्जामिनेशन हॉल में बैठकर प्रेशर के अंतर्गत आप ये चीज समझ पाए बड़ा मुश्किल है अगर आपकी ये प्रैक्टिस में नहीं है तो। चलो अगली condition, wage paid rupees 1 lakh, to wage paid 1 lakh add outstanding 6 months, 6 months और 26 वीक्स। एक वर्ष में कितने सप्ताह होते हैं? 52। तो 6 महीने में कितने होंगे? 26। अब एडिशनल इंफॉर्मेशन में जाओ जहां लिखा है the wage of the worker for a week and salary of the supervisor for a month were outstanding. एक सप्ताह की मजदूरी आउटस्टैंडिंग है, 6 महीने में एक सप्ताह की मजदूरी आउटस्टैंडिंग है, तो 6 सप्ताह में कितने वीक हुए? 26, 26, जिसमें 1 मंथ आउटस्टैंडिंग है, तो पेड कितना है? पेड फॉर 25 वीक्स। हमने पेमेंट कितना किया है? 25 सप्ताह के लिए पे कर दिया है, एक सप्ताह नहीं किया, वो आउटस्टैंडिंग है। 25 सप्ताह के लिए पे कितना किया है? 1 लाख, तो 1 लाख डिवाइडेड बाय 25 बराबर 4000 रुपया एक सप्ताह का बनता है। वो आउटस्टैंडिंग है, मैं निकाल के जोड़ दूंगा और 1,04,000 रुपया मैं मजदूरी का बाहर लिख दूंगा। ये बात समझ में आई? यहां अगर नहीं पहुंचा आपका दिमाग तो क्वेश्चन सही हो नहीं पाएगा, इसलिए कहता हूं बहुत अच्छी कंडीशन। अगर यहां दिमाग नहीं पहुंचा तो आपका क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। आप किसी भी पब्लिकेशन की किताब पढ़ते हो, आपके पब्लिकेशन की किताब में ये क्वेश्चन मिल जाएगा। अब उसके बाद वेज के बाद में टू प्लांट 1,50,000, अच्छी बात है, लिख लो। उसके बाद में salary of supervisor, to salary of कितनी? 11,000। एड आउटस्टैंडिंग 11,000 रुपए सैलरी हमने पे करी है। कितने महीने की बात है? 6 महीने की बात है, और एक महीने की पे नहीं करी है। हमने कितना काम किया? 6 महीना। एक महीने की सैलरी अभी पे नहीं करी, तो जो पे करी है वो कितनी है? सैलरी पेड फॉर 5 मंथ्स 11,000। इसका मतलब है, आ, ग्या-, पाँच दूना दस, ट्वेंटी टू थाउजेंड पर मंथ। यार 2200 रुपये पर मंथ पे करते हैं। कितना? जब 6 महीने के काम कर रहे हैं हम और एक महीना कहते हैं हमने दिया नहीं, तो दिया कितना? 5 महीने का। 5 महीने में दिया 11,000, इसका मतलब 2200 रुपये पर महीना। तो 2200 यहां और जोड़ दो, बारह ग्यारह दो तेरह, तेरह दो सौ। चलो आगे बढ़ो। Value of work certified by वर्क सर्टिफाइड कितना है? वर्क सर्टिफाइड तीन लाख बावन हजार बाई वर्क अनसर्टिफाइड अट्ठारह हजार बाई मटेरियल इन हैंड आठ हजार चार सौ। ये देखो, ऐसा नहीं कि मटेरियल यहाँ जोड़ देना तो कहना आप उधर लिखेंगे नहीं, नहीं अब लिखना है क्योंकि अब तो ओवरऑल वैल्यू हमने बना ली है ना। By plant at site, by plant at site कितना नहीं पता है। डेप्रिसिएशन का है ten percent per annum. Plant at site, plant गया था एक पचास का, depreciation at the rate ten percent per annum, तो एक लाख पचास हजार गुणे दस बटे सौ गुणे छः बटे बारह, ये दो जीरो छः इक्कन छः, छः दूनी बारह, साढ़े सात हजार रुपये डेप्रिसिएशन लगेगा। दस बटे सौ, छः बटे बारह, छः महीने के लिए काम कर रहे हैं ना, वर्ष भर के लिए नहीं कर रहे हैं। तो one fifty two, one forty two, five hundred. देखो अब कुछ बचा क्या, और कुछ होता ही नहीं है, मतलब होता है लेकिन है नहीं क्वेश्चन के अंदर। चलो टोटल कर लो, पाँच चार नौ, आठ दो दस, दस आठ अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस, पाँच दो सात एक, आठ आठ चार बारह, दो एक तीन एक चार, चार एक पाँच, पाँच लाख बीस हजार नौ सौ। डिफरेंस निकाल लो, दो सात चार तीन सात, सात तीन दस, आठ एक नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह एक पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, एक दो एक तीन एक चार एक पाँच, तिहत्तर सात सौ। कितना आ रहा? तिहत्तर सात सौ। टोटल प्रॉफिट एकदम सही है। टू बैलेंस सी डी, अब इसी को लिखेंगे बाई बैलेंस बी डी, तिहत्तर सात सौ, टू पी एल account to work in progress account. सच बताना, क्वेश्चन आपको लगता है कि नहीं अच्छा है? बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। अब देखो आपका वर्क, ये कॉन्ट्रैक्ट प्राइस कितना था क्वेश्चन के अंदर, देखो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस कितना दिया हुआ है, कुछ है कि नहीं है क्वेश्चन के अंदर? कॉन्ट्रैक्ट प्राइस दिया ही नहीं गया है। जब कॉन्ट्रैक्ट प्राइस क्वेश्चन के अंदर ना दिया गया हो तो ये मान लिया जाता है कि वन हाफ या इससे ज्यादा का वर्क सर्टिफाइड हो गया है। ध्यान रखना ये बात, फिर फंस जाओगे। अगर क्वेश्चन के अंदर, नोट कर लेना, अगर क्वेश्चन के अंदर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस ना दिया गया हो तो ये मान लिया जाता है कि वर्क सर्टिफाइड वन हाफ या इससे ज्यादा हो चुका है। तो पीएल क्या होगा? Balance into two third into cash received upon work certified. Balance है तिहत्तर सात सौ गुणे दो बटे तीन गुणे cash received, cash received question में है तीन लाख सोलह हजार आठ सौ और वर्क सर्टिफाइड है तीन लाख बावन हजार। चलो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, तो ये कितना आ जाएगा, तिहत्तर सात सौ to two by three by three और इंटू तीन सोलह आठ सौ डिवाइडेड बाई तीन लाख बावन हजार, चौवालीस दो सौ उन्नीस पॉइंट उन्नीस, चौवालीस दो सौ बीस कर लेंगे, चौवालीस दो सौ बीस, चौवालीस दो सौ बीस। एक बार आंसर मैच करता हूँ, क्या यही दिया हुआ है? चौवालीस दो सौ बीस, ओके। तिहत्तर सात सौ, तिहत्तर सात सौ, जीरो आठ दो दस, दो एक तीन चार तीन सात, चार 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 नौ चार तेरह, चार एक पाँच दो सात, उनतीस चार सौ अस्सी जोड़ लें, जीरो आठ दो दस, चार दो छः एक सात, नौ चार तेरह और चार दो छः एक सात, उनतीस चार सौ अस्सी। ओके, तो आप इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लें और उम्मीद है चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी बेहतर तरीके से। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट हमारा हो चुका है। अब हम लोग को क्या करना है, वर्क इन प्रोग्रेस अकाउंट बनाना है और उसके बाद में देखना है कि बैलेंस शीट में वैल्यू कैसे जाएगी। उनतीस चार सौ अस्सी रुपये हमारा पीएल आया है और एक बयालीस पाँच सौ प्लांट है। ओके, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम देखते हैं वर्क इन प्रोग्रेस अकाउंट और बैलेंस शीट। दो वैल्यूज होती हैं वर्क इन प्रोग्रेस की, एक क्रेडिट साइड में थी जहां work certified, work uncertified, plant at site, material in hand था, उसके लिए डेबिट साइड में होता है टू कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। पिछले हर वीडियो में इसकी जर्नल एंट्री बता चुका हूं, फिर बता देता हूं। एंट्री होती है work in progress account debit to contract account, इस वजह से क्रेडिट पोस्ट होता है बाय वर्क इन प्रोग्रेस। क्या क्या आता है इसके अंतर्गत? वर्क सर्टिफाइड एफ आई ई डी होता है तीन लाख बावन हजार, वर्क अट्ठारह हजार, मटेरियल इन हैंड आठ हजार चार सौ और प्लांट एट साइट एक बयालीस पाँच सौ। ये था। टोटल कर लो, पाँच चार नौ, आठ आठ सोलह चार बीस, पाँच एक छः चार दस दो बारह, तीन एक चार एक पाँच। अच्छा पाँच बीस नौ सौ वहाँ था, वही यहाँ आएगा by chance. By contract account, क्यों? डेबिट साइड में भी तो तुमने लिखा था उनतीस हजार चार सौ अस्सी रुपए का एक वर्क इन प्रोग्रेस, तो वो यहाँ आएगा क्योंकि उसके लिए एंट्री हुई थी contract account debit to work in progress account. तो वर्क इन प्रोग्रेस अकाउंट में वो क्रेडिट पोस्ट हो जाएगा। यहाँ का टोटल कर लोगे, सेम वैल्यू पाँच बीस नौ सौ, पाँच लाख बीस हजार नौ सौ, बैलेंस निकाल दो जीरो आठ दो दस चार एक पाँच चार नौ और नौ एक दस दो एक तीन नौ तीन बारह और चार, चार लाख इक्यानवे हजार चार सौ बीस। कितना डिफरेंस आएगा? चार लाख इक्यानवे हजार चार सौ बीस। मैच कर लेता हूँ, जीरो आठ दो दस चार चार आठ एक नौ, नौ एक दस नौ दो ग्यारह एक बारह चार एक पाँच, बाई बैलेंस सी डी। अब बनाएंगे बैलेंस शीट, और वो भी कैसे? एसेट साइड। बैलेंस शीट कैसी चाहिए? केवल एसेट साइड की। यहां क्या लिखते हैं? फिक्स्ड एसेट्स का पार्ट होता है ये, वर्क इन प्रोग्रेस चार इक्यानवे चार सौ बीस, इतनी एसेट्स वो लगा चुका है कॉन्ट्रैक्टर, और इसके अगेंस्ट कैश रिसीव्ड कर चुका है तीन लाख कुछ रुपए की, शायद कितनी, तीन लाख सोलह हजार आठ सौ, तीन लाख सोलह हजार तो जीरो दो, चौदह से आठ जाएगा छः, दस से छः जाएगा चार, नौ से आठ से एक जाएगा सात, बस चौहत्तर छः सौ बीस। क्या ये भी दिया गया है? नहीं दिया गया है, ये नहीं दिया गया है। चार इक्यानवे चार सौ बीस ये दिया गया है आंसर। ओके, ये आंसर दिया गया है, तो ये इतना ही आ रहा होगा। एक बार चलो मैं चेक कर लेता हूँ, वैसे सही ही होगा, गलती होती नहीं है जल्दी। चार इक्यानवे चार सौ बीस माइनस तीन सोलह आठ सौ तीन, हाँ एक लाख चौहत्तर, क्योंकि यहाँ तो नौ से गया था ना, आठ से एक गया सात, एक लाख, एक लाख चौहत्तर हजार छः सौ बीस आएगा। ठीक, एक लाख चौहत्तर हजार, देखो कह रहे गलती नहीं होती, गलती हुई इतनी बड़ी हुई, एक लाख का अंतर आया, एक लाख चौहत्तर हजार छः सौ बीस रुपये आएगा हमारा एसेट साइड में बैलेंस शीट। तो ये एक बेहतरीन क्वेश्चन था जिसके अंदर तीन कंडीशन बहुत अच्छी थी। एक मटेरियल इश्यूड, मटेरियल यूज्ड दिया गया था, उसे इश्यूड में कन्वर्ट करना था। वेज आउटस्टैंडिंग थी, बड़ा ही क्रिटिकल तरीके से बहुत ही समझते हुए उसको कैलकुलेट करना था, और सैलरी का कैलकुलेशन बहुत हार्ड नहीं था लेकिन ठीक था। वेज का कैलकुलेशन थोड़ा क्रिटिकल था, इतना इजी नहीं था। तो अगर पहले तो स्क्रीनशॉट ले लो, और भाई अगर वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर जरूर कर दो अपने दोस्तों के साथ में, वो भी हाईली रिकमेंडेशन के साथ में। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। अब तो हार्ड से हार्ड की ओर बढ़ते हैं ना, तो मिलेंगे फिर एक अगले बहुत अच्छे क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।